Hello everyone, welcome back to the channel. So आज हम बात करने वाले हैं आज के करंट अफेयर्स की। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, national youth day is celebrated on which date. इस दिन को 12 जनवरी को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पर डिटेल्स थोड़ी सी देख लेते हैं। क्यों इस दिन सेलिब्रेट करते हैं? क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। इनका जन्म 12 जनवरी 1863 में कोलकाता में हुआ था और 4 जुलाई 1902 में इनकी मृत्यु हुई थी। पहली बार हमने नेशनल यूथ डे 1984 में मनाया था। ठीक है, 1984 में पहली बार गवर्नमेंट के द्वारा डिक्लेयर किया गया था कि हम ये दिन को सेलिब्रेट करेंगे। स्वामी विवेकानंद को का बचपन का नाम क्या था? उनका नाम ओरिजिनल नेम नरेंद्र नाथ दत्त था। बाद में जब वो मोनेस्टिक हो गए थे उसके बाद उनका नाम स्वामी विवेकानंद पड़ा था। ठीक है, उनको किस लिए जाना जाता है? तो मेन चीज़ जो जिसके लिए उन्हें जाना जाता है वो है 1893 का शिकागो में वर्ल्ड्स रिलीजन की पार्लियामेंट में उन्होंने जो स्पीच दी थी अपनी, जाना जाता है। और इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाते हैं? 12 अगस्त को। 12 तारीख सेम ही है लेकिन अगस्त में, और 12 जनवरी national youth day. In which state has India's longest sea bridge Atal Setu been inaugurated? तो आज ही के दिन बारह बारह जनवरी को ही प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा अटल सेतु को इनॉग्रेट किया गया है महाराष्ट्र में। इंडिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है ये। ये जो है वर्ल्ड का ट्वेल्थ लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है। लेंथ है इसकी 21.8 किलोमीटर और इस ब्रिज के ज़रिए मुंबई और नवी मुंबई इन दोनों जगहों की जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, वो कम हो जाएगा। पहले दो घंटे लगते थे नवी मुंबई तक पहुंचने में, पहले दो घंटे लगते थे, अभी सिर्फ 20 मिनट में मुंबई से नवी मुंबई इसके ज़रिए पहुंचा जा सकता है। ठीक है, पहले इसको मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक के नाम से जाना जाता था और फाउंडेशन स्टोन इसकी दिसंबर 2016 में रखी गई थी प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा ही, और अब इन्होंने ही आज ही इसको इनॉग्रेट किया है। अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी नावा शेवा या फिर अटल सेतु महाराष्ट्र में। Recently state of emergency declared in which country? इसको पापुआ न्यू गिनी में डिक्लेयर किया गया है स्टेट ऑफ इमरजेंसी को, क्योंकि यहाँ पर राइट्स देखने को मिले थे जिसकी वजह से कई सारी जानें भी गई और लॉलेसनेस की स्थिति यहाँ पर। अगर भारत में इमरजेंसी की बात करें तो तीन तरह की इमरजेंसी हमारे संविधान में दी गई है, नेशनल इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी और फाइनेंशियल इमरजेंसी। स्टेट इमरजेंसी को प्रेसिडेंट्स रूल के नाम से भी जानते हैं। आर्टिकल से याद रख सकते हैं आप लोग, आर्टिकल 352 नेशनल इमरजेंसी के बारे में है, 356 में प्रेसिडेंट्स रूल के बारे में बताया गया है और आर्टिकल 360 फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में है। और अभी तक हमारे यहाँ पर एक भी बार फाइनेंशियल इमरजेंसी की हालत नहीं बनी है। ठीक है, फाइनेंशियल इमरजेंसी कभी भी नहीं लग, लगी है। नेशनल इमरजेंसी और स्टेट इमरजेंसी कई बार लग चुकी है। Which town won cleanest Ganga town award? तो ये है वाराणसी और प्रयागराज, ये दोनों ही टाउन ने क्लीनेस्ट गंगा टाउन का अवार्ड जीता है in the Swachh Survekshan 2023 awards. इनको ऑर्गेनाइज किसने किया? Union housing and urban affairs ministry ने किया है। मिनिस्टर इस समय है हरदीप सिंह पुरी।
न्यूज़ में फिलहाल कौन कौन से शहर रहे हैं? उदयपुर इंडिया की पहली वेटलैंड सिटी, गुरुग्राम वर्ल्ड का पहला portable hospital Arogya Maitri aid cube यहाँ पर अनवील किया गया है। लखनऊ की बात करें, इंडिया की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी है। वाराणसी वर्ल्ड, वर्ल्ड का लार्जेस्ट मेडिटेशन सेंटर यहाँ पर इनॉग्रेट किया गया। ग्वालियर ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया है क्योंकि यहाँ पर तानसेन फेस्टिवल हर साल मनाया जाता है, ठीक है, सेलिब्रेट किया जाता है। और यहीं पर तबला दरबार लगा था जिसमें 1500 तबला परफॉर्मर्स ने एक साथ परफॉर्मेंस देखकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट किया था। चेन्नई में सिक्स्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 होगा। नई दिल्ली में पहला खेलो इंडिया, अ, पैरा गेम्स हुए 2023 में। Abu Dhabi forty seventh chess olympiad 2028 में होगा और दुबई में कॉप 28 समिट 2023 की हुई थी। Who is the first woman to win Best Environment Officer Award in sugar industry? ये पहली महिला है दीपा भंडारे। शुगर इंडस्ट्री जो हमारे यहाँ की है ये बेसिकली मेल डोमिनेटेड मानी जाती है और इसमें पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी महिला को बेस्ट एनवायरनमेंट ऑफिसर अवार्ड मिला है, तो इम्पॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। और किसने ये अवार्ड्स दिए हैं? वसंत दादा शुगर इंस्टीट्यूट के चेयरमैन शरद पवार के द्वारा दिए गए हैं, ठीक है। रिसेंटली एक और महिला न्यूज़ में रही थी सुचेता सतीश, इन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है by singing in 140 languages. Kerala की महिला है ये सु-, सुचेता सतीश। यहाँ पर फर्स्ट वुमेन इन न्यूज़ देख लेते हैं 2023 की। प्रेरणा देओस्थले ये पहली महिला ऑफिसर बनी है इंडियन नेवी की to command the Indian naval warship. Shalija Dhami पहली महिला एयरफोर्स ऑफिसर हैं to take charge of a front line combat unit. Neena Singh पहली फीमेल डीजी हैं सीआईएसएफ की। रश्मि शुक्ला महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी बनी है। नादिया कैल्विनो ये यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की प्रेसिडेंट हैं। कंचन देवी पहली महिला डायरेक्टर जनरल बनी है आईसीएफआरई की। और कर्नल सुनीता बीएस पहली फीमेल कमांडिंग ऑफिसर हैं आर्म्ड फोर्सेस ट्रांसफ्यूजन सेंटर में। Aman Sehrawat won which medal in UWW ranking series? इसमें अमन सहरावत ने जीता है gold medal, option A correct होगा। 2024 का पहला गोल्ड मेडल है इनका, अ, 57 केजी कैटेगरी में इन्होंने ये जीता है। यहाँ पर स्पोर्ट्स करंट अफेयर देख लेते हैं तो puberty athlete of the year 2023 Virat Kohli रहे हैं। Indian grand master Koneru Humpy, इन्होंने 2023 वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप में इंडिविजुअल कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता है। ये चैंपियनशिप समरकंद उज्बेकिस्तान में हुई थी। फिर नेक्स्ट है इंडियन रेसलर पूजा धांडा, इन्हें, अ, सस्पेंड कर दिया गया एक साल के लिए due to whereabouts failures. Australian batter हैं डेविड वार्नर, इन्होंने अभी फ़िलहाल अपने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट अनाउंस किया है। साउथ अफ्रीका के डीन एल्गर ने अनाउंस किया अपना रिटायरमेंट फ्रॉम इंटरनेशनल क्रिकेट। फिर इंडियन रेसलर हैं साक्षी मलिक, इन्होंने भी अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। 2016 रियो ओलंपिक में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। फिर नेक्स्ट है मिचेल स्टार्क, ऑस्ट्रेलिया के मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर रहे हैं आईपीएल 2024 में, केकेआर की तरफ से खेलेंगे ये। रंकी रेड्डी, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी दोनों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 के लिए दिया गया है। और हरियाणा की फर्स्ट पोजीशन रही है खेलो इंडिया पैरा गेम्स में, जो कि नई दिल्ली में हुए। पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स ये हुए हैं। Hanuman Garhi besan laddu of which place got GI tag? तो ये जो लड्डू है ये अयोध्या का है, हनुमान गढ़ी बेसन लड्डू। राम मंदिर का शिलान्यास, राम मंदिर राम मंदिर में अभी प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, तो उसी कड़ी में हम देखते हैं कि अयोध्या के हनुमान गढ़ी बेसन लड्डू को जीआई टैग रिसेंटली दिया गया है। Who declared 2024 as the year of technology absorption? ये इंडियन आर्मी के द्वारा डिक्लेयर किया गया है, highlighting the army's commitment to utilising technology. फिर हम देखिए आर्मी ने ही शुरू किया है एक प्रोजेक्ट संभव, एक मोबाइल इकोसिस्टम है जो कि इंडियन आर्मी के साइबर स्पेस कैपेबिलिटी को बढ़ाने के लिए 5G टेक्नोलॉजी के का यूज़ करने के लिए बनाया गया है प्रोजेक्ट संभव। ठीक है, इंडियन आर्मी का ही है और इंडियन आर्मी ने 2024 के साल को ईयर ऑफ टेक्नोलॉजी एब्जॉर्प्शन के रूप में डिक्लेयर किया है। IIT Madras opened its new campus in which country? तो कुछ समय पहले देखा था हमने जानजीबार में आईआईटी मद्रास ने अपना कैंपस खोला था। जानजीबार कहाँ पर है? तंजानिया में है। अभी श्रीलंका में भी एक नई नया कैंपस आईआईटी मद्रास के द्वारा शुरू किया गया। ठीक है, श्रीलंका की कौन सी जगह में? तो कैंडी में। और ये जानजीबार तंजानिया वाला मैंने बता ही दिया आपको। पहला आईआईटी बना है आईआईटी मद्रास जिसने विदेश में इंटरनेशनल कैंपस कोई बाहर किसी देश में खोला है। ठीक है, और अब सेकंड भी कहाँ पर खोलने वाला है? श्रीलंका में। Which city honoured with 2024 Trip Advisor Travellers Choice Awards? तो ये अवार्ड जो है दुबई को दिया गया है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। Dubai becomes the first city to secure the number one global destination title for three successive years. FIH signed a four year media right agreement with whom? तो FIH इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा मीडिया राइट एग्रीमेंट साइन किया गया है वाईकॉम 18 के साथ में चार साल के लिए, 2023 से लेकर 2027 तक के लिए। वाईकॉम 18 ब्रॉडकास्ट करेगा और स्ट्रीम करेगा की इवेंट्स को, including FIH hockey Olympic qualifiers, FIH hockey 5S World Cup, FIH hockey Pro League और 2026 FIH hockey World Cup on Sports 18 and Jio Cinema. अब लास्ट में एक क्वेश्चन है आप लोग के लिए, which state has launched Ramlala Darshan scheme free pilgrimage to Ayodhya Dham? ये स्कीम किसकी है? गुजरात, हरियाणा, छत्तीसगढ़ या फिर उत्तर प्रदेश? आंसर बताएगा कमेंट बॉक्स में और इसी के साथ वीडियो का होता है and. Thank you so much for watching. जय हिंद।